अस्सलाम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK students guider में। तो ये वीडियो JkBose के 11th class के स्टूडेंट्स के लिए है। जैसा कि कल शाम को एक वीडियो मैंने बनाया था 11th result update पर, उस वीडियो में मैंने आपको यही बोला था जब तक ना 11th class के स्टूडेंट्स के लिए जम्मू डिवीजन की तरफ से यूएफएम नोटिफिकेशन आ जाएगी तब तक मैं आपको कोई भी रिजल्ट अपडेट नहीं दे सकता हूँ। तो आज सुबह ही यहाँ पर यूएफएम नोटिफिकेशन आ चुकी है जम्मू डिवीजन की तरफ से 11th class के स्टूडेंट्स के लिए। अब यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर Final Result Update दे दूंगा एंड साथ में आपको ये भी बताऊँगा अगर आप में से किसी स्टूडेंट का यहाँ पर रोल नंबर इस लिस्ट में है, अगर आप ये केस जो है वो सॉल्व नहीं करोगे तो आपका रिजल्ट भी कैंसिल हो सकता है, ये बात याद रखना है। यहाँ पर आपको एक चीज़ बताऊंगा, अगर आपका रोल नंबर नहीं भी है इसमें तब भी आपको एक बार ज़रूर चेक करना होगा, कहीं अगर आपका रोल नंबर हो तो आपका रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा। अब इस मीटिंग को कैसे अटेंड करना है, कब अटेंड करना है, सॉल्व कैसे करना है इस केस को, ताकि आपका भी रिजल्ट जो है वो अच्छे तरीके से आ जाए, टेंशन ना रहे, तो वो यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, साथ में रिजल्ट अपडेट देने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करके रखना। जो भी आपका ट्वेल्थ क्लास का स्टडी मटेरियल होगा, ट्वेल्थ क्लास के रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स होंगी, वो आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। वीडियो इन तक जरूर देखना। अगर अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया हुआ है, लिंक कमेंट बॉक्स में मिलेगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ज्वाइन जरूर करना क्विक अपडेट्स के लिए। जैसा कि यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हो जो जम्मू डिवीजन की तरफ से आई हुई है 11th class के स्टूडेंट्स के लिए, कश्मीर की तरफ से ऑलरेडी आई हुई थी, जिनको ट्वेल्व जून जो है वो जाना था, यूएफएम मीटिंग अटेंड करनी थी। तो आज यहाँ पर जम्मू डिवीजन की तरफ से आई हुई है 11th class के स्टूडेंट्स के लिए। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो shift morning and shift evening, साथ में यहाँ पर इन्होंने टाइमिंग वगैरह दी हुई है, इन स्टूडेंट्स को कब जाना है एंड इन स्टूडेंट्स को कब जाना है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो आपने जाना कहाँ है, आपने जाना है JkBose Rihari colony Jammu. तो यहाँ पर 26 जून 2024 को जाना है, यूएफएम मीटिंग अटेंड करनी है। वहाँ पर आपको बोला जाएगा कि आपको जो केस है वो क्यों लगा है, क्या आपने नकल जो है वो यहाँ पर किया है, या नकल अगर आपको पकड़ा गया है या किसी और रीज़न की वजह से आपको केस लगा है, तो वहाँ पर आपको बोला जाएगा। अगर उनको आपके पॉइंट्स जो है वो जेन्युइन लगे, उनको बोलो कि सिंपली मैंने नकल नहीं किया है, ये किसी और ने भी यहाँ पर मुझे फेंका था, उस रीज़न की वजह से मुझे यहाँ पर जो है इसमें पकड़ा गया। तो अगर उनको यहाँ पर आपके पॉइंट्स जेन्युइन लगे, आपका रोल नंबर जो है इसमें नहीं होगा, तो आपका जो रिजल्ट है वो ईजिली आ जाएगा। आपने कोशिश करनी है वहाँ पर उनको अच्छे तरीके से यहाँ पर समझाने की, तो आपका केस जो है ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो एक बार इस लिस्ट में जरूर अपना रोल नंबर चेक करना, जाना कहाँ है वो भी मैंने आपको बोला, साथ में आपको अपना एडमिट कार्ड लेना है एंड किस डेट को जाना है वो यहाँ पर आप देख सकते हो, 26 जून 2024 को जाना है JkBose Rihari colony Jammu. Timing वगैरह आप देख सकते हो शिफ्ट फर्स्ट के लिए एंड शिफ्ट सेकंड के लिए। तो ये बात आपने याद रखना है। बाकी यहाँ पर ये रोल नंबर जो है टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए जो डिफर्ड केस वगैरह है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। साथ में आपको एडमिट कार्ड लेना है। अब अगर रिजल्ट की बात करेंगे, देखो जम्मू, देखो कश्मीर की तरफ से भी ऑलरेडी यूएफएम नोटिफिकेशन आ गई है, वो ऑलरेडी मैंने आपको कल के वीडियो में भी दिखाई। अब जम्मू डिवीजन की तरफ से आ जाइए, इसका लास्ट डेट क्या है 26 जून। 26 जून से पहले पहले कोई भी रिजल्ट नहीं आएगा, कोई भी वीडियो यहाँ पर आपको नहीं देखना है, कोई भी वेबसाइट आपने चेक नहीं करना है। 26 जून तक आप टेंशन मत लो, 26 जून तक जो है कोई भी रिजल्ट आने के चांसेस नहीं है। अब रिजल्ट कब तक आ जाएगा, देखो अब जम्मू डिवीजन के जो यहाँ पर ऑफिशियल्स हैं वो यहाँ पर इस काम को जल्दी खत्म करते हैं। जैसा कि टेंथ का जो यहाँ पर यूएफएम नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर ट्वेल्व जून को आया था, अब थर्टीन को उन्होंने रिजल्ट निकाला। तो मैं आपको यही कहूँगा 26 जून को जो है वो लास्ट डेट है यूएफएम मीटिंग का, तो 27, 28, 29 या 30 को आप एक्सपेक्ट कर सकते हो आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। बट 26 से पहले पहले कोई भी चांस नहीं है रिजल्ट आ जाएगा। जैसे ही रिजल्ट आ जाएगा आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में अपडेट मिलेगा, टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट मिलेगा, ज्वाइन जरूर करना, लिंक।